नमस्का दोस्तों तम English Spawn आपा सोथ करते हैं फिर से एक नई वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में सेखने वारा हैं Stand system emoji का सही मतलब WITH одним idle picture के साथ तो चलिए दोस्तों आपका समय का ज़ादा लेत वें चलते हैं बोड में और एक-एक Stand system को देखते हैं Memise के साथ तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं यह जो चिन्न आप देख रहे हैं इसको बोलते हैं पॉइंटिंग इंडेक्स फिंगर हिंदी में मतलब होता है एक चीज या एक सवाल दोस्तों जो हम लोग क्लास में बेठे रहते हैं तब हम लोग इस तरह का सिंगनल देते हैं कि सर एक कोश्चन है क्या एक कोश्चन पूछ सकते हैं तब इसका हम यूज करते हैं इस तरह के सिंबल को इंग्लिश में बोलते हैं पॉइंटिंग इंडेक्स फिंगर नेक्स्ट फिस्ट हैंट या पंच इसको बोलते हैं मारना या धमकाना जो आप जिस्टर देख रहे हैं इसको बोलते है राइस्ट फेस्ट इसका मतलब होता है ताकत का इजहार करना राइस्ट फेस्ट इसको बोलते हैं पॉइंटिंग टू दे लेप्ट इसका मतलब होता है इसारा को बाई तरब जब हम लोग कोई सारा दिखाते हैं या सिंबल दिखाते हैं तब हम लोग इस तरह का यूज़ करते हैं इसको बोलते है राइजिंग बोथ हैंट खुजी दिखाना या गर्व होना इसको बोलते है राइजिंग बोथ हैंट इसको भोलते है Pointing the right Pointing the right दाई तरब तो दाई तरब इसारा अगर करना है Hand jister से Pointing to the right Pointing upwards उपर के तरब दुस्तों किसे को उपर के तरब कुछ दिखाना होता है तो इस तरब आप jister का use करते है Pointing upwards का Next Pointing downwards निचे के तरब को भोलते है Pointing downwards इसको बोलते हैं, welcome slot, next, rized back of hand, rized back of hand, ध्यान खिछना, इसको बोलते हैं, rized back of hand, flexed biceps, इसको बोलते हैं, ताकत दिखाना, दोस्तों, अब लोग मजाक में बोलते हैं न, देखो मेरा ताकत है, flexed biceps, ताकत दिखाना, next, rising middle finger, इसका मतलबता है, बत्यमीजी या गाली देना, इस चिनल का use आप कभी न करें, इसको बोलते हैं, rising middle finger, बत्यमीजी करना या गाली देना, next, praying hands या folded hands, माफी मंगना या दूआ मंगना के लिए, हम लोग इस तरह का use करते हैं, इसको बोलते हैं, praying hands या folded hands, next, handsick, मिलाता हाथ, pumps up together, हाथे लिए एक हाथ उपर होना, pinching hand, चकोटी काटता हुआ, pinching hands, जब कोई चीज किसी से छोटी मातला में लेना है या मांगना है, तो मिलों बोलते हैं, pinching hand, next, writing hand, लिखता हुआ हाथ को बोलते हैं, writing hand, next, clapping hands, तालिय बजाते हुए, निश बोलते हैं, clapping hands, thumbs down, य तो हम लोग इसको thumbs down को बोलते हैं, एंग्लिश में, ठीक, next, इसको बोलते हैं, okay hand, ठीक है, अच्छा है, जब ठीक है, अच्छा है बोलते हैं, तो इस तरह का gesture का use करते हैं, इसको बोलते हैं, okay hand, next, बोलते हैं, crossed finger, wish, कामना या good luck के लिए इस तरह का signal दिया जाता है, इस त अंठा हुआ suffaid, या good like विविंक हैंस इस मntलब होता है इस को बोलते हैं तो phone करने के लिए अब इस तरह की सरा करते हैं प्यार जताने के लिए इस तरहीं का जिस्टर करते हैं इसको बोलते हैं rized hand उठा हुआ हाथ इसको बोलते है open hands खुले वे हाथ ओपन हैंज तो अगर दोस्तों मेरा वीडियो आपको अच्छा लगाद वीडियो को लाइक कीजिए सेर्ड कीजिए और सबस्क्राइब कीजिए मेरे चैन को और घंटी का बैर आइकॉन दभा दिजिए जिसमें हर आने बारी नोट पिकसन आपको टाइप पर मिल जाए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तर के लिए बाई